जौलंदर लोग सुबा उपचुनाव होने के बाद अब सभी को नतीजों का इंतजार है जौलंदर उपचुनाव के लिए कल सुबा 8 बिजे से मतगणाना शुरू हो जाएगी और माना जा रहा है कि दोपहर तक नतीजे घोशित हो जाएंगे तो वहीं उपचुनाव के लिए 10 माई वोटिंग होई थी जिसमें 54 फीसदी से जादा मतदान हुआ था उपचुनाव के लिए कुल 19 उमीदवार मैदान में उत्रे वे थे अब इन सभी की किस्मत का फैसला कल होगा तो आपको बता दे कि 19 उमीदवारों की किस्मत का फैसला कल हो जाएगा क्योंकि 10 माई को जो वोटिंग होई थी उसके बाद नतीज़े कल आएंगे जिसका इंतजार सभी को है जो अलंधर उपचुनाव के लिए कल सुभा 8 बजे से मतगड़ना शुरू हो जाएगे और ऐसा माना जा रहा है कि दोपहर तक नतीज़े गोशित हो जाएंगे उपचुनाव के लिए 10 माई को वोटिंग होई थी जिसमें 54 फीसदी से जादा मतदान हुआ था उपचुनाव के लिए कुल 19 उमीदवार मैदान में उतरे थे और अब इन सभी की किसमत का फैसला कल होगा यानि कि 13 माई जब इवियम खुलेगा और उसके बाद काउंटिंग शुरू होगी और किसमत किसकी अच्छी रही किसे जनता ने आशिरवाद दिया इसका फैसला कल हो जाएगा उनिस उमीदवारों कि किसमत इवियम में कैद हुई थी 10 माई को जब वोटिंग हुई थी तमाम जो जालंधर की जुनता है चाहे उसमें बुड़े बुजर्ग रहे हो महिला रही हो या युवा रहे हो बर्द चड़ करके उन्होंने हिस्सा लिया था 54 फीसदी से उपर मतदान हुआ था और कल यानि कि 13 माई को मतगणना होगी काउंटिंग होगी नतीजे खोशित होंगे और जादा जौनकारी के लिए हम सीदे रूख कर लेते हैं अपने संबादाता दीपक शर्मा का दीपक वाश हो आपजी है वोटो की मतदाना जू है वो शुरू होगी और लख बार लगबर चो ते होगी asking कि सिर्ट पर करجा हुआ है क्योंकि और लग्लग करें। पार्टी की बात करें, बीजेपी आरिन की बात करें, आमाधी पार्टी की टरब selon में शुशियर बीजेपी की ओते तमाम स्टार परचारग जो है वो जलंदर पहुंचे केंदरी मंत्री अनुराग छाकूर केंदरी मंत्री हरती पुरी साइट तमाम स्टार परचारग जो है वो जलंदर पहुंचे बीजेपी पत्याजी इंब्रेक्ट पासिंग अत्वाल के लिए परचार द उनके पास थी और अपिशनी दोबा से लगाता है वो जीते आ रहे तकि 1999 से सीट लगाता तक जो है एक कॉंगेस के पास रही है कॉंगेस के लिए अपरिटर सुक्रस्वाव भी तमाम जोर जजमाश्टी गई बिल्कुल तस्वेर कल क्लीर होगी दीपक लेकिन ये समझना होगा क्योंकि हमने देखा है चुनाव से पहले पार्टी बदल दी जाती है तो यहाँ पर हम सुचील कुमार इंकू की बात कर ले या फिर बात यहाँ पर हम इंदर इकबाल अच्वाल की कर ले इन्होंने भी अपनी पार्टी को बदला उसके बाद चुनावी मैदान में उतरे क्या लग रहा है इसका बेनिफिट होगा कल कुछ इनके रिए आशिरवाज जनता की तरफ से निकल कर के सामने आ सकता है क्योंकि कहना जल्दबाजी है लेकिन आप फील्ड में हैं आप लोगों से बाच्वीत कर रहे हैं किस तरह की जो एक आशंका या कहे तो भनक जो है वो लग रही है जी बिल्कुल हर पार्टिजन लग पर जो इसकी है इंडरे इंडरे पार्टिजन अक्वाल जो है वो इससे पहले अकाली दन में थे उन्होंने बीजे पी का दाम अन्थामा उसके बाच चरुंग जिसमें अक्वालों के पिता है और जलंदर की बात की जए तो जलंदर में जलंदर जलंदर लोकसबा पाकी बात की दे दो ब्रब्रन तबहल कि पटने मंनिवन चार डवा अर और लोकसबा भी अरक्षित आब जलंदर की पुरे भूत बात की बात की के बंद और यारीसलेइशिच परसंट बाहिवाहेथ बाइश में से बहुत संख्यक जो वोट है रभी तास्किय बहीं से रभी तारी के सहारे फिछले लबे अस्टे से जो है कॉंग्रिस के जो है संथोक चौद्रियां से जीत प्यारे हैं और अगर इंडरेट इस पासिंग अफ़ाल की बात की गए तो यह तो है मश्टी शिक बार्चे आते हैं तो परिमें इनके बहुत संख्यक वोट है हलाकि सुशील प्रिंक्पु जो है इनका भी अच्छा जनाजारा है पहले जो है शीतल अंगराल जो है जनांदर बैस्टी इनके खिलाफिन में चुनाव जरता तले कांगरेश में थे इसके बाद आम आदमी पा जैसने चैसे उस शील प्रिंक्पु हो जै लिए इक वाल ओ अत्वाल हो शुक्मेंदर सुखी एसुकी मुझा मजूदा विटायक दी है जो हो इस तमाम जो अमिदवारों ने कहीं न कहीं जो रित्माईश की है जी और कलकिस्मत का फैस्ना कहीं न कहीं होने बाला है जी कलकल करे परबाला सेंट्री पोसिस की भी मदद दी जारी है अज सेनिक बेल जो है वहां लगाए गया है साथी साथ पंजाब पुलिश जो है पोस रख्शा कर गया एगिया मशीन की कल सुखा आख पज़े से जो है बोतों की मत देमना जो है शुरू हो जाएगी जी और कल पता हो जिनके लिए कल का दिन बहुत बड़ा दिन होने वाला है उसी के साथ जालंधर की जुनता के लिए भी ये दिन जो है बहुत बड़ा होने वाला है क्योंकि उन्होंने जिन उमीदवार को अपना वोट दिया है क्या वो जीत करके इस चुनाव को जीते हैं देखना होगा कल तस्वीर क्लियर होगी, आप अपडेट देखते रहीएगा, सुभा साथ बज़े से लगातार MH1 न्यूस चैनल पर, आपको पलपल की जानकारी हम पहुंचाते दे रहेंगे, और सबसे तेज आपको चुनावी नतीजे सिर्फ MH1 पर ही देखने को मिलेंगे.